नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News में हूँ आपके साथ मीखा सतरवी लोग सभा के पहले सत्र में जहां एक तरफ कई बड़े चेहरे संसत पहुँचे शपत लेने वही सबकी निगाही ढूंटी रही कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी को राहूल गांधी सतरवी लोग सभा के पहले सत्र में नहीं पहुचे राहूल गांधी ने संसत में अपनी मौजूद्गी दर्ज नहीं करवाई भारतिय जनता पार्टी की ओर से राहूल को आड़े हातों लिया जाना शुरू हो चुका है और यहां कॉंग्रेसी खेमे में हलचल एक बार फिर मचने लगी है कहा जा रहा है कि राहूल गांधी इसलिए यहां नहीं पहुचे क्योंकि वो अब तक पार्टी से खपा है राहूल गांधी अध्यक्ष पत्स से इस्तीपा देने के फैसले पर अड़े हैं और जब तक पार्टी नया अध्यक्ष नहीं चुनती जब तक पार्टी राहूल के इस्तीपे वाले पैसले को मनजूर नहीं करती राहूल इसी तरह से जितने भी ज्यादा जरूरी इस तरीके की मीटिंग्स होगी उनमें अपनी मौजूद्गी दर्ज नहीं कराएंगे अब पार्टी करे तो क्या करे जरूरी हो गया है पार्टी के लिए अध्यक्ष पद पर पैसला लेना और अध्यक्ष पद पर बड़ा पैसला होता हुआ यहाँ पर आपको दिखाई पढ़ने वाला है दरसल अगर शुरुवात से लेकर अपदक राहूल के इस दीपे को लेकर जो कुछ भी यहाँ पर कॉंट्रोवर्सी विवाद क्रियेट हुआ है इस पर आप नजर डालेंगे तो जान पाएंगे कि यह विवाद राहूल गांधी ने ही खड़ा किया इसे जोर राहूल गांधी ने ही दिया तो नया अध्यक्ष आखिर पार्टी में क्यों नहीं अब तक बन कर आ रहा है नया अध्यक्ष पार्टी में इसलिए बन कर नहीं आ रहा है क्योंकि राहूल गांधी को तलाश है दूसरे मनमोहन सिंग की ठीक सुन रही है आप लोगों का कहना है राजनीतिक मिशलेशकों का कहना है कि राहुल गांधी को दरसल दूसरे मनमोहन की तलाश है दूसरे मनमोहन की जिसके उपर वो डिक्टेटर शिप का डंडा चलाते रहें दूसरे मनमोहन की जिसे वो डिक्टेटर बनकर डिक्टेट करते रहें और अपने अनुसार फैसले लेते रहें यानि राहुल गांधी जो अब तक हर फैसले के रूप में सबसे आगे थे राहुल गांधी जिन्हें हर फैसले के जिम्यदारी लेनी पड़ती थी क्योंकि वही अध्यक्ष है पाजी के अध्यक्षपद पर विराजमान है तो जिम्यदारी उनहीं की है जवाब दे ही उनहीं की है विपक्षी रलों के निशाने पर राहुल गांधी ही आएंगी लेकिन अब राहुल गांधी मिजाज अपना बदल चुके हैं अब राहुल गांधी चाहते हैं कि उनके फैसलों को जनता के बीच कोई और पहुँचाए गौर से सुनिये और जरा इस पर ध्यान भी डाली राहुल गांधी चाहते हैं कि फैसले उन्ही के हो, सोच उन्ही की हो, मुहीम उन्ही की हो बस जनता तक इसे कोई और पहुचाए ताकि अगर वो सोच, वो मुहीम उल्ती सावित हो भी जाती है तो भी विपक्षी दलों के निशाने पर राहुल गांधी ना आए एक नए मनमोहन की तलाश है रागुल गांधी को जो खुद चुपपी भले ही साधे रखे लेकिन रागुल गांधी के तमाम फैसले यहाँ पर माने और अपने कंधों पर जनता के वीच जाकर उसे पेश करें ताकि अगर उन फैसलों का नतीज़ा गलत भी निकलता है तो भी रागुल गांधी पर किसी तरह की कोई आच ना आए और विपक्षी दल गांधी परिवार को अपना निशाना ना बनाए अब यहाँ सवाल उठता है कि ऐसा भला कैसे हो सकता है इन बातों को इतने दावे के साथ भला कैसे कहा जा सकता है तो ज़रा सोच कर देखिए अगर यकीनन ऐसा नहीं होता तो क्या कॉंग्रेसी खेमे में कोई ऐसे चेहरे नहीं है जो अध्यक्षपत की जिमेदारियों को संभाल सके कहा गए युवा जोश से भरे सचिन पाइलेट कहा है जोती रादित्य सिंधिया जो सचिन पाइलेट राजस्थान में विधानसभा चुनाव के मद्य नजर पार्टी की छवी जनता के बीच अपने वादों के जरिये सुधार सकते हैं वो सचिन पाइलेट कॉंग्रेस के अ नहीं चलेगी राहुल गांधी को जो है अध्यक्ष की भूमी का तो अदा करनी है लेकिन अध्यक्ष पद पर बैठना नहीं है राहुल गांधी को पावर अध्यक्ष जितनी चाहिए लेकिन अध्यक्ष पद पर बैठना नहीं है यानि इस्तीपा देने के बाद भी अप्र अध्यक्ष रूप से अध्यक्ष के तोर पर ही राहूल गांधी कॉंग्रेस पार्टी को चलाना चाहते हैं। उन फैसलों को जनता के बीच वो नया अध्यक्ष पहुंचाएं। अगर फैसलों के नतीजे गलत निकलते हैं। विपक्ष सवाल उठाता है राहूल गांधी निल्जामों से बचे रहे। तो नया अध्यक्ष को लेकर यही राहूल गांधी की दरसल रणीती है जो काम्याब होती हुई फिलहाल दूर दराज तक दिखाई नहीं पड़ रही। क्योंकि अब पार्टी यहां पर समझतारी के साथ काम कर रही है। क्योंकि अब पार्टी साथ कि अब खर समझतारी के साथ नहीं पार्टी से नहीं पार्टी से दूर थे रही है।